Hey guys, I'm Ambika from Guidely. आज हम English subject की strategy के बारे में बात करने वाले हैं. ये strategy उन बच्चों के लिए भी है, जिनका Hindi medium background था या जो English में weak हैं. और साथ में उन बच्चों के लिए भी है, जिनका English जो है, वो एक scoring subject है, strong subject है. Okay, हम English में तीन चीजों पे mainly focus करने वाले हैं. एक हमारे sectional mark पे, second reading पे, और third है rules या grammar पे. Okay, जब हम sectional mark पे बात करें, तो हमें daily अपने to-do list में English का एक section mark रखना है. कोई matter नहीं करता, आप अभी starting कर रहे हो, या आप beginner हो, या आपके कितने भी marks आ रहे हैं, negative में जा रहे हैं, बहुत कम आ रहे हैं, कोई matter नहीं करता है. लेकिन आपको daily अपने to-do list में English का section डालना है, आप एक दिन pre देंगे, एक दिन means देंगे, alternate day पे. और जिनका Hindi medium background या जो week है ना, वो IBPS clerk से start कर सकते हैं, और जिनका English थोड़ा से strong है, वो IBPS pure से start कर सकते हैं. अब ये mock कहां से देने हैं, तो मेरे लिए सबसे best है कि आप guidly का जो भी आपके पास bundle है, तो bundle में आप लोगों को content की कोई कमी नहीं है. तो आप वहाँ से exam wise में जाके भी IBPS clerk के, IBPS pure का section दे सकते हैं, और section wise में भी जाके आप इनको दे सकते हो, pre और means दोनों के लिए, जैसे कि मैंने alternate days में आपके लिए बोला है, ठीक है? आपको ये mock देके, बस इतना जानना है कि आपके strong areas क्या हैं और आपके weak areas क्या हैं, ताकि हम जब real exam में जाए ना, तो हम अपने strong areas को सबसे पहले perform करें, जहाँ पे हम score कर पाते हैं, और last में हम अपने weak areas पे काम करें, जहाँ पे हमें थोड़ा सा confidence कम होता है, या जिसमें हम weak होते हैं, ठीक है, अब example करूँ, मैं अपनी, तो मैं खुद indie medium background से थी, तो मेरा English तो वैसे भी थोड़ा सा weak था, जब मैंने अपने sectional mock के start किये थे, तो मेरे भी marks कभी minus में, कभी बहुत कम आते थे, लेकिन जब मैंने दीर-दीर mock दिया, तब मैंने जाना कि मेरा reading का portion अच जानने कि आप किन topics पे अच्छा है, स्कोर कर ले, तो किन पे आपकी पकड है, जब मैंने mock दिया, तो मैंने जाना कि पैरा जंबल मेरा बहुत ही weak topic है, क्योंकि इसमें कभी भी confidence नहीं आता है, कि हाँ हम 100% accuracy में है या नहीं है, तो यह मेरा थोड़ा weak area था, तो मैंने इसे थ थोड़ा last के लिए रखा, कि जब भी मैं real exam में जाती थी, तो मैं इने कभी last में ही perform करती थी, तो आपको ऐसे ही अपने strong area और अपने weak areas पहचानने है, ठीक है, और जब भी आप यह sectional दो, analysis पे full focus करना, ताकि आज जो आपने गलतियां करी है न, वो दूसरे दिन mock में कभी न दो रहाओ, और वैसे भी, as I sprint, हमें daily अपनी गलतियों से सीखना है, ताकि हम गलतियां करें, गलतियां करना बहुत अची बात होती है, तिकि दुबारा उन गलतियों को फिर से repeat ना करें, हमें हमेशा अपनी गलतियों को सुधारना है, तो इसलिए हमें analysis पे full focus करना है, त तो आप चाहो तो किसी भी article से ऐसा start कर सकते हो, जो भी आपका favorite है, जैसे cricket ही news हो सकती है, या फिर political news, या फिर किसी को Wollywood में बहुत interest रहता है, Hollywood में, तो कोई भी ऐसी news, जो English में हो, आप उससे reading करना है, start करो, daily आपको एक article पढ़ना है, सबसे पहले आपको उसका skimming करना है skimming like, सलसरी निगाहों से देखके, आपको सारे tough words अपनी copy पे note down करने है, आपको अपनी पतली सी copy बनाना है, वो कैब की, जिसमें आप daily अपने जो भी आप article पढ़ोगे न, आपको उसका meaning लिखना है, वहाँ पे, article पढ़ोगे है, उसमें से जितने भी tough words आइंगे, उनका meaning तो आप वैसे ही करोगे, daily का आपका 10-15 meaning निकलेगा, जिसको आपको अपको अपनी copy पे note down करना है, उनका meaning निकालिए, second, इस बार editorial आपको दुबारा पढ़ना है, लेकिन इस बार आपको full understanding से पढ़ना है, जो भी आपका article या editorial है, आपको पूरा understanding के साथ पढ़ना है, क्यो और जब आप उसको लिख लो, तो आप उसका grammar check करने के लिए, उसका spelling error check करने के लिए, उसे grammarly में या फिर grammar checker app होता है, उसमें direct अपना type करोगे text को, तो आपको वहाँ पे error बता देगा, यदि आपकी कोई grammar error है, या फिर कोई spelling में error है, ओके, ये क्या, ये जो पार्ट है न उनके लिए descriptive बहुत ही matter करता है, तो उसमें ये descriptive भी, में भी हमारी help हो जाएगी, ये हम summary daily लिखते हैं, तो, ओके, और last part हमारा है, rules या grammar पे, बहुत easy है, आपको सबसे पहले YouTube में 120 rule of grammar करके, वीडियो है, आपको सबसे पहले वो खतम करनी है, overall मिला के मुझे लगता है, ये देली एक घंटे की वीडियो खतम करनी है, और जब आपकी वीडियो खतम हो जा तो आपको, गाइडली की तरफ से English का grant bundle मिला हुआ है, तो आप उस grant bundle की help से, या फिर आप Google पे भी normally search करोगे, all type of error detection, तो आपको hero PDF या questions paper मिल जाएंगे, तो आप इनकी help लेके, अपनी to-do list मे एक quiz डाल ले, रेंडमली हो सकती है, वो किसी भी error detection की, कभी noun की, कभी pronoun की, या फिर कुछ mixture, जैसे भी previous error question में आई हुए है, तो वो आपको मिल जाएंगे Google से भी, और यह आपके पास में guidely है, तो guidely में तो फिर English का bundle ही मिला हुआ, आप लोग को checklist ही मिलते हैं, तो आप वहा आप लोगों के प्री के लिए और मेंस, दोनों के लिए important है, और यह जो summary का portion है, इस वज़े से descriptive के लिए भी important है, तो आपको यह proper strategy follow करनी है, प्री as well as मेंस के लिए, definitely आपके काफी अच्छे score आ सकते हैं, यदि आप डेली अपने mocks पे, reading पे और rules पे काम करते हो, तो, okay, and thank you so much.